रोटरी क्लब और फ्रेंड्स फॉरेवर संस्था के सदस्यों ने सुकमा जिले के किस्टाराम नक्सली हमले में शहीद जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित की। पंडरी स्थित सिंधी समुदाय भवन में सदस्यों ने कैंडल जलाकर शहीदों को नमन किया। सदस्यों ने कहा कि उनकी संस्था की ओर से सेना के शहीद जवानों के परिवारों की मदद करने की पहल की जाएगी। संस्था के सदस्य अनिल जगसिंघानी ने कहा कि सुकमा जैसे नक्सली हमलों की पुनरावृत्ति न हो, इसके लिए सरकार को ठोस कदम उठाने होंगे। उन्होंने शहीद जवानों को नम आंखों से श्रद्धांजलि अर्पित की।
जो सुकमा में दुखद एक घटना हुई है, जिस घटना में नक्सलियों ने हमारे 9 वीर जवानों को शहीद किया, आज उसके लिए हमारा फ्रेंड्स फॉरेवर क्लब और रोटरी क्लब मिलके यहाँ पे उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करता है और यह सरकार की ओर ध्यान आकर्षित करता है कि वे इन घटनाओं की पुनरावृत्ति को रोकें। जिस तरह हमारे घर के बेटे, हमारे घर के जवान, हमारे घर के सदस्य की यदि क्षति हो जाए, वो शहीद हो जाए तो कितनी दुखदाई स्थिति होती है। वैसी स्थिति ना आए, इसके लिए हम ये दरख्वास्त करते हैं। हम सभी मिलके यहाँ पे ये श्रद्धांजलि दे रहे हैं कि उनकी आत्मा को शांति मिले, भगवान उनके परिवार को ये साहस दे और उनके इस दुख में हम लोग भी शामिल हैं। यही विनती कर रहे हैं हम सरकार से भी कि वे उनके परिवार को जिस भी तरह से क्षतिपूर्ति करना चाहते हैं वो करें और हम सभी यहाँ पे मिलके ये श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं उन्हें। अभी हम लोग ने इसीलिए ये मीटिंग बुलाई है कि यदि कुछ हमें ज़रूर बन पड़ेगा तो हम लोग आपस में बैठ के कुछ ना कुछ एक ऐसा कार्य करें जिनसे इन्हें किसी न किसी तरह से हम मदद कर सकें।
For more news updates, do subscribe, like, share and comment. Clipper28.